नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Adda247 पे। और जल्दी से ताबड़तोड़ अंदाज में जुड़ जाइए। और जैसा कि हम आपको हमेशा कहते आते हैं कि लपक के जलते थे सरारे जैसे थे, लपक के जलते थे सरारे जैसे थे, और जब हम भी नए नए थे तो बिल्कुल तुम्हारे जैसे थे। तो दोस्तों जुड़ जाइए एक बार ताबड़तोड़ अंदाज में आप सभी लोग, और बैटिंग चालू होने वाली है तो बैटिंग ताबड़तोड़ चलेगी और जबरदस्त अंदाज में चलेगी। दिवाली आप सभी लोगों की अच्छी गई है और अब भैया दूज और छठ पूजा, तो भाई एंजॉय करेंगे हम सभी लोग इसको भी जबरदस्त अंदाज में। लेकिन पढ़ाई साथ साथ चलती रहनी चाहिए क्योंकि पढ़ाई कभी रुकती नहीं है दोस्तों। और आपसे ऊपर वाले से बस यही प्रार्थना है कि आप सभी लोगों का सिलेक्शन होते चला जाए धीरे धीरे करके सभी का। जितने लोग लगातार बने हुए हैं, जितने बच्चे हैं जिनकी जो ख्वाहिशें हैं, सबकी ख्वाहिशें क्या हो जाए, पूरी हो जाए। तो इसी आशा के साथ बढ़ेंगे अपने सबसे पहले सवाल की तरफ। लेकिन आपको पता है ना कि सबसे पहला सवाल कब आता है आपके स्क्रीन पे, जब आप कमेंट बॉक्स में कर देते हैं थम्स अप डीके सर। तो जल्दी से एक बार आप सभी लोगों का आ जाए कि थम्स अप डीके सर, और तब हम तैयारी स्टार्ट करेंगे। और भाई देखो, अगर तैयारी आप अच्छे से कर रहे हो, मन लगा के कर रहे हो, तो वो सपने हैं, वो नींद और वो चैन सब गायब हो जाता है, क्योंकि वो एक खुशी अलग चीज की आती है, है ना। आपको लगेगा नींद नहीं है, चैन, नींद ही नहीं आएगा यार, जब सोने जाओगे लगेगा यार कुछ पढ़ लेते हैं, एग्जाम निकलने वाला है हमारा। तो वो वाला एक कल्चर लाइए अपने अंदर, वो एक इच्छा शक्ति लाइए कि हम अच्छे से पढ़ेंगे। इसीलिए कहा गया है लहर का खम निकाला जा रहा है, लहर का खम निकाला जा रहा है, नदी पे बांध डाला जा रहा है। लहर का खम निकाला जा रहा है, नदी पे बांध डाला जा रहा है। और कहां, और कहां ठहरे, कहां ठहरे निंदे हमारी पलकों पे, सरकारी नौकरी का ख्वाब पाला जा रहा है। तो जल्दी से एक बार ताबड़तोड़ अंदाज में बैटिंग और इसी तरीके से लाइक एंड शेयर और जो आप प्यार सपोर्ट और विश्वास बनाए हुए अपने डीके सर पे, वो हमेशा बनाए रखिए। आते हैं सबसे पहले सवाल की तरफ और देखते हैं कि हमारा सबसे पहला सवाल क्या है। तो भाई ये लीजिए आपके स्क्रीन पे सबसे पहला सवाल। आज टाइमर भी सेट है, मतलब आपके साथ आज टाइमर भी आएगा और आपसे पूछेगा कठिन सवाल कि भाई टाइमर के अंदर में क्या आप बना सकते हैं इसका जवाब। तो देखते हैं कि कौन सबसे पहले इसका आंसर लगा पाता है। जल्दी से फटाफट एक बार आपके आंसर का इंतजार है। जी हां, इंतहा हो गई इंतजार की, आई ना कोई खबर मेरे यार की। जल्दी बताओ यहां पे क्या आंसर होगा। 12:225। एक चीज यहां देख के ही लगा होगा आपको बाबू मोशाय, क्या लगा होगा कि 12:225 है, तो ये 225 तो भाई 15 का स्क्वायर है, तो ऐसा कैसे? तो यहां 12 है तो 12 प्लस 3 15 का स्क्वायर, 13 प्लस 3 16 का स्क्वायर दिया है 256।
बारह प्लस तीन पंद्रह का स्क्वायर, तो तेरह प्लस तीन सोलह का स्क्वायर, दो सौ छप्पन will be the correct answer आपका यहां पे लगने वाला था। अब कुछ लोग ऐसे भी इसका आंसर लगा सकते हैं, देखो यहां पे मैं अगर ऑप्शन दो सौ छप्पन ना देता तब क्या करते, पहला लॉजिक तो ये आ गया, ठीक है, वेरी गुड। लेकिन मान लो मैंने आपको ऑप्शन में दो सौ छप्पन दिया ही नहीं, यहां दे दिया हमने दो सौ सत्ताईस, अब क्या लगाते जरा अब देखें और फिर से टाइमर चला दे जरा सा। अब दो सौ सत्ताईस है ऑप्शन में, अब देखते हैं कौन लगा रहा है इसका जवाब। क्वेश्चन थोड़ा चेंज हो गया। अब बताइए यहां पे क्या आंसर लगाओगे आप लोग? मतलब आप कहोगे सर गेम स्टार्ट करके तब रूल बदल दे रहे हो, ये तो गलत बात है। ये गलत बात है, लेकिन यही गलत बात आपको सही कर देगा एग्जामिनेशन में जाकर। तो बताइए यहां पे हर एंगल से तैयार रहिए। आया ये लॉजिक नहीं रहता तब आपको तब भी लगता बारह प्लस तीन पंद्रह का स्क्वायर, तेरह प्लस तीन सोलह का स्क्वायर ऑप्शन में नहीं है, अब क्या करें? तो भाई मेरे यहां पे पंद्रह का स्क्वायर तो है ही, तो बारह में प्लस तीन भी हुआ है, ये कंफर्म है, लेकिन तेरह में प्लस तीन नहीं हो रहा है, ये भी कंफर्म है। तो कैसे यहां क्यों प्लस तीन हुआ, आप इस पे सोचेंगे। देखो ये प्रोसेस है, तो इन दोनों को अगर आपस में ऐड करोगे तो तीन आ जाएगा, इन दोनों को आपस में ऐड करोगे तो चार आ जाएगा, तो तेरह चार सत्रह, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी भी लग सकता है आंसर। ये हमेशा ध्यान में रखिएगा कि कैसे आपका आंसर 289 यहां पे आ रहा है। अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं और आपका टाइमर भी दे देते हैं भाई, लगाइए तो जवाब जबरदस्त लगाइए मेरे दोस्त। बताओ यहां पे क्या आंसर लगा रहे हो। इसका एकदम सॉलिड जुगाड़, सॉलिड Trick मैं आपको अभी देने वाला हूं कि क्या सॉलिड जुगाड़ और सॉलिड Trick हो सकता है इसका। 12 मार्च 2015, अरे बाबा रुक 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 रुक, कैसे बनेगा ये? 12 मार्च 2015 दे दिया। देखो इसका जुगाड़ क्या है, सीखना नए बच्चे को भी यहां पे क्लियर हो जाएगा कि इस टाइप का सवाल आएगा तो आप कैसे बनाएंगे। 12 मार्च 2015 वेडनेसडे, और आपसे कह दिया है कि 12 मार्च 2021 बताइए कौन सा दिन होगा, यही तो पूछ रहा है। देखो अगर डेट और मंथ सेम हो, डेट और मंथ सेम हो तो कट कर दीजिए, कोई लेना देना नहीं, खत्म। 15 से 21 चलोगे तो 6 साल का डिफरेंस, तो प्लस सिक्स करिए, ठीक। उसके बाद इन दोनों के बीच में जितना लीप ईयर आएगा उतना और ऐड करिए, तो 15 और 21 के बीच में एक 2016 और 2020 दो लीप ईयर आएगा तो प्लस टू, तो 6 प्लस दो वेडनेसडे में 8 ऐड कर दीजिए, आंसर आएगा। 7 से ज्यादा आएगा तो आठ बटा सात करिए, रिमाइंडर एक आ जाएगा, मतलब वेडनेसडे में एक ऐड कर दीजिए। थर्सडे मतलब बृहस्पतिवार will be the correct answer आपका हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर 2। तो I think कि जितने भी नए बच्चे हैं उनको समझ में आ गया होगा कि अगर इस टाइप का सवाल रहेगा तो करना क्या होता है। अगर डेट और मंथ सेम है कोई उपाय नहीं, इसको कट कर दीजिए, केवल ईयर का डिफरेंस और उसके बीच में जितना लीप ईयर आएगा उसको ऐड करिए, आंसर फटाक से निकाल के ले जाइए। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो रहा होगा आपको और मजा भी आ रहा होगा। चलिए अब देखो यहां पे क्या है, ये कितनी बार कराया हमने, बार बार देखो एक ही मेथड है। अगर आप स्टेट लेवल एसएससी है ना और रेलवे, इन तीन चीज का एग्जाम निकालना चाहते हो, जो एफएसएसआई का भी सिलेबस है, तो एक ही चीज है, एक ही लॉजिक पे कम से कम 100 बार सवाल बनाए, अलग अलग बता, ठीक। अच्छा, एक ही सवाल को एक सवाल को कम से कम दस बार, एक सवाल को दस बार बनाए, और ये नहीं कि एक ही बार दस बार बार बना दिया, आज बनाए फिर पांच दिन बाद बनाए फिर आठ दिन बाद, एक सवाल को दस बार बनाइए और एक ही लॉजिक पे सवाल को सौ सौ बार बनाइए। अरे भाई दुनिया में बहुत कम लॉजिक है, आपसे नहीं बनने का कारण सिर्फ ये होता है कि उस समय दिमाग में हिट नहीं किया, तो उस समय दिमाग में हिट करे इसके लिए करना क्या है, एक ही लॉजिक। क्योंकि देखो लॉजिक कितने होंगे भाई, मैं अभी आपको सवाल कराऊंगा आगे, आप देखना लॉजिक कितने हो जाएंगे। अरे भाई वही तो होगा, इसमें एक एक्स है, इसमें चार है, इसमें कितने हैं, तो आप इसको नंबर सीरीज में कन्वर्ट कर दो। कैसे, इसमें एक एक्स है, इसमें चार है, इसमें कितने हैं, छह हैं, इसमें कितने हैं, चार चार आठ और एक नौ है, इसमें कितने हैं, चार चार आठ और तीन ग्यारह है, एक चार छह नौ ग्यारह है। डिफरेंस निकालो तो एक और चार का डिफरेंस प्लस तीन है, चार और छह का तो प्लस दो है, छह और नौ का तो प्लस तीन है, नौ और ग्यारह का तो प्लस दो है। देखो लॉजिक लग गया कि नहीं, प्लस तीन प्लस दो प्लस तीन प्लस दो, तो आगे प्लस तीन होगा, मतलब ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह एक्स चाहिए, चौदह एक्स, चार आठ बारह सोलह, चार आठ बारह, चार आठ बारह तेरह, चार आठ दस, आंसर यही होगा, इसमें चौदह एक्स होगा। देख लीजिए भाई, फटाक से आंसर लगा देंगे, लेकिन किए क्या वो सीखना है आप सभी लोगों को, और उसी चीज पे आपको भी फोकस करने की जरूरत है। अब देखो, अब ये क्या है, आपकी मां के पापा की इकलौती बेटी के पति के भाई आपके कौन लगेंगे। अब बताओ कितनी नाइंसाफी है, डायरेक्ट नहीं पूछ सकता था कि फलाना आपके कौन लगेंगे, हैं? इतना घुमाने की क्या जरूरत थी इसको भाई, लेकिन ये घुमा दिया। कह रहा है आपकी मां के पापा की इकलौती बेटी के पति के भाई आपके कौन लगेंगे। एक बार लाइक एंड शेयर दोस्तों कर दो सभी लोग, मैं देख रहा हूं यहां से, एक बार जल्दी से फटाक से आप सभी लोग लाइक एंड शेयर करिए, है ना। दिवाली के बाद है, इसका क्या मतलब, अभी छठ पूजा बाकी है, तो अभी भाई सेलिब्रेशन बचा के रखना है, बचा के, ठीक है। चलो अब यहां बताओ क्या आंसर होगा, आपकी मां के पापा की इकलौती बेटी के पति के भाई आपके कौन लगेंगे। लोग परेशान है। अच्छा, अब एक सवाल जो मैं बार बार पूछता हूं और अब आप लोग सही आंसर भी देने लायक हैं कि आप अगर मेल मेंबर हैं तो आपके ससुर जी के नाती आपके कौन लगेंगे, जरा बताओ तो। आप अगर मेल मेंबर हैं तो आपके ससुर जी के नाती आपके कौन लगेंगे, पहले तो इसका जवाब दे दो आप सभी लोग भाई, बोलो। बार बार जब ब्लड रिलेशन इस टाइप का आता है मेरे दिमाग में यह सवाल आता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इस सवाल को गलत बना के निकल जाते हैं। तो गलत नहीं बनाना है, उसके लिए क्या करना है वो एक चीज आपके दिमाग में जानी चाहिए। तो आपके ससुर जी के नाती आपके कौन लगेंगे भाई, जल्दी से बता दीजिए क्या होगा। देखो भाई, आपके ससुर जी के नाती, अच्छा सर ऐसा बात है, तो देखो आपके ससुर जी पहले कौन होंगे, पहले तो वो जान लो।
आपके ससुर जी कौन होंगे? तो आपकी वाइफ होगी, ध्यान रखिएगा। और आपकी वाइफ के जो पापा होंगे वही तो आपके ससुर जी हो जाएंगे, ठीक है। तो आपके ससुर जी का नाती, तो आपके ससुर जी का नाती कौन होगा? तो आपकी और आपके वाइफ का बच्चा वही तो नाती होगा। तो आप कौन हैं? आपके ससुर जी के नाती के आप कौन हैं? तो आप बहुत सारे बच्चे पापा लगा भी रहे हैं, लेकिन ध्यान दो, अगर आपकी वाइफ को एक और बहन है, आपकी वाइफ को एक और बहन है और उसका भी शादी हो चुका है और उसका भी कोई बेटा है, तो वो भी तो आपके ससुर जी का नाती लगेगा। तो ये क्या आपका बेटा है? नहीं। मतलब जब भी आपसे कोई कहे कि आपके ससुर जी का नाती कौन है, तो आप याद रखिएगा कि वो आपका बेटा भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो आंसर can not be determine जाएगा। समझ रहे हो बात? अब हम आते तपाक से इस सवाल पे कि भाई इस सवाल को कैसे बनाया जाए। तो इस सवाल को बनाने का प्यारा सा एक तरीका है। कह रहा है क्या, एक एक लाइन पढ़िए। आपकी मां के पापा, तो आप यहां हैं, ठीक है, तो आपकी मां, ठीक है, आपकी मां आपसे ऊपर वाले जनरेशन में, आपकी मां के पापा मतलब आपके कौन, नाना जी हो गए यहां तक, ठीक है। आपकी मां के पापा की इकलौती बेटी और आपके नाना जी की इकलौती बेटी मतलब आपकी मां ही है, क्योंकि इकलौती बेटी कह दिया है। इकलौती बेटी के पति मतलब आपकी मां के पति मतलब आपके पापा आ गए भाई साहब यहां, के भाई, अब आपके पापा के भाई हैं एक, तो ये आपके कौन लग रहे हैं? आपके पापा के भाई, आपके चाचा लग रहे हैं। तो आप आंसर लगाइए ऑप्शन नंबर सी, क्या दिक्कत है इसमें? ठीक है, तो इस टाइप से सवाल बनाना पड़ेगा भाई आपको, समझ रहे हो चीजों को। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला सवाल क्या है। और आपको मैं टाइमर भी दिए देता हूं इस सवाल के लिए कि भाई आंसर तो लगाओ, हेल्प करेंगे भाई, टाइमर है आपके पास। बताइए कि अब इसका आंसर क्या लगेगा। 25 is to forty nine, one sixty nine is to what. अब यहां क्या है, सबसे पहली चीज ध्यान से सुनना, यहां पे आपको क्लियर दिख रहा होगा भाई, तो सब स्क्वायर दिया है और ऑप्शन में भी लगभग लगभग दो ठो स्क्वायर है। तो क्या आंसर क्या लगाओगे भाई, ये तो बताओ जल्दी से। टाइम आपके पास है, पूरा टाइम ले लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं होने वाली भाई, आपका जवाब सही चाहिए हमें बस। तो चलो देख लेते हैं भाई कि आपका जवाब क्या होगा। देखो यहां पे 25 is to forty nine double is to one sixty nine is to what. फिर वही भाई प्रोसेस सेम है, दोनों तरफ नंबर है और दोनों तरफ वही बेचैनी है कि पांच है यहां सात है। क्यों कहोगे ये पांच कैसे कर दिया? अरे भाई पच्चीस पांच का स्क्वायर, उनचास सात का स्क्वायर, ये तेरह का स्क्वायर। तो देखो ये पांच का स्क्वायर, ये सात का स्क्वायर, ये तेरह का स्क्वायर, तो आगे पंद्रह का स्क्वायर, दो सौ पच्चीस। लेकिन फिर वही कांड हो चुका है हम लोगों के साथ, ये सवाल ऑप्शन जो है बेवफाई कर चुका है, कहीं भी दो सौ पच्चीस नहीं दिख रहा है। क्या आंसर लगाओगे दो सौ पच्चीस नहीं दिखेगा तो? ध्यान से देखो भाई, देखो ये पांच का स्क्वायर, ये सात का स्क्वायर, तो पांच के बाद वाला प्राइम नंबर सात था उसका स्क्वायर, तो तेरह के बाद वाला प्राइम नंबर क्या होगा? पंद्रह नहीं, पंद्रह प्राइम नहीं है, तेरह के जस्ट बाद वाला प्राइम नंबर सत्रह होगा। तो क्या सत्रह का स्क्वायर दिया है? बिल्कुल दिया है। आप टू एटी नाइन करके निकलिए यहां से, option number A will be the correct answer हो जाएगा। बोलो भाई पक्की बात है, क्लियर है यहां तक, किसी को दिक्कत तकलीफ परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल आ रहा है, ये लो भाई टाइमर भी चल गया ये आते ही, और इसलिए टाइमर चल गया ना कि एकदम बच्चा वाला सवाल है, आप खट से आंसर लगा देंगे, मतलब इसमें कोई जान ही नहीं, निर्जीव सवाल इसको कह सकते हैं आप, मतलब जिसमें कोई जान ना हो उसे हम निर्जीव कहते हैं। तो इस सवाल को आप निर्जीव घोषित कर सकते हैं, उसमें कोई मतलब ज्यादा दिक्कत होने वाली आपको नहीं है, मतलब इतना निर्जीव सवाल है ये। अब तुम कहोगे सर इसको निर्जीव बना दिए आप, तो सर बिल्कुल बना देंगे, कुछ भी बना सकते हैं हम लोग इस सवाल को। देखो क्या है, टी के बाद क्या आएगा, यू वी प्लस टू हुआ है, आई के बाद जे के फिर प्लस टू हुआ है, आर के बाद एस टी फिर प्लस टू हुआ है, सब में प्लस टू हुआ है भाई। तो आर के बाद एस टी, पी के बाद देखो क्यू आर नहीं है, सब में दो ऐड होना है, एल के बाद एम एन, ओ के बाद पी क्यू नहीं है, जी के बाद एच आई, ई के बाद एफ जी, एम के बाद एन ओ, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी घेर दीजिए ना। कोई दिक्कत है क्या भाई यहां पे बताओ? कितने प्यार से ये सवाल बन रहा है भाई, दिवाली के बाद तो हर सवाल आसान होते जा रहा है। ये क्या है, कह रहा है यदि C dollar E is equal to four, ये बनाओ भाई, प्यारा सवाल है, देखते कौन पकड़ रहा है इस लॉजिक को। मैं कुछ नहीं बोलूंगा यहां भाई, आपको बताना इसका जवाब क्या होगा। C dollar E is equal to four है, F dollar I is equal to पंद्रह है। अच्छा आप बनाओ भाई, मैं इससे पल्ले झाड़ रहा हूं भाई, आपको आंसर देना है यहां, हम नहीं जानते कुछ, जल्दी बताओ क्या आंसर होगा, फटाफट बताओ। यदि C dollar E is equal to four है, F dollar I is equal to पंद्रह है, तो B dollar E is equal to क्या होगा, ये आपको बता देना है दोस्त। एक बार फटाफट बता दो मेरे भाई क्या आंसर लगने वाला है आप सभी लोगों का, बोलो। C dollar E is equal to four, देखते हैं भाई क्या लगा देते हो तुम लोगों का भाई मन कुछ भी लगा सकते हो। कह रहा है सी डॉलर ई, ध्यान देना, तो सी है ई है और यहाँ चार, तो अगर प्लेस वैल्यू लिखोगे तो इसका प्लेस वैल्यू तीन होता है, इसका पांच होता है, तो तीन पांच यहाँ चार, मतलब चार बीच में बैठा दे तो तीन चार पांच। ओहो, सी और ई के बीच में कौन आता है, डी, डी का प्लेस वैल्यू फोर, वही तो लिखा है। एफ और आई के बीच में कौन आता है, तो जी और एच आता है, जी का प्लेस वैल्यू सात, एच का प्लेस वैल्यू आठ, दोनों को जोड़ो देखो पंद्रह आ गया। यहां भी बी और ई के बीच क्या होगा, तो बी और ई के बीच सी और डी होगा, सी का प्लेस वैल्यू तीन, डी का चार, चार और तीन क्या हो जाएगा सात। देख रहे हो कितने प्यार से ये बना है। Option number B will be the चीख चीख के कह रहा है कि correct answer. Option number B B will be the चीख चीख के कह रहा है कि करेक्ट आंसर। क्या जबरदस्त चीजें चल रही हैं भाई। अगला सवाल, और जब इतना लंबा चौड़ा सवाल आए ना तो समझ लेना कुछ कांड होने वाला है बहुत बड़ा। देखते हैं क्या आंसर लगा रहे हो आप लोग। सबसे पहले इसका टाइमर चला दिया जाए भाई, है ना। चलो टाइमर चल गया है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या लगा रहे हो सभी लोग फटाफट।
टाइमर खत्म, आंसर शुरू। क्या लगा रहे हो आंसर भाई? देखो क्या है, सोलह सत्रह तेईस अठारह उन्नीस छब्बीस बीस इक्कीस, देख लो लगातार लग रहा है, बीस इक्कीस लगातार है, अठारह उन्नीस लगातार है, सोलह सत्रह लगातार है। एक गैप कर करके देखो, सोलह सत्रह एक गैप, अठारह उन्नीस एक गैप, बीस इक्कीस एक गैप, बाईस तेईस, तेईस से शुरू होगा। गलत गलत गलत, यही आंसर हो गया, डायरेक्ट ये निकल गया भाई। अगर मान लो आपके मन में तब भी रहे नहीं दूसरा वाला क्या कर रहा था, तो देखो तेईस था, छब्बीस था, उनतीस था, दो गैप करके इकतीस होगा, मतलब तेईस इकतीस will be the correct answer हो जाएगा आपका। यहाँ पे उनतीस में तीन जोड़ोगे तो इकतीस होगा, मतलब मेरा भी कैलकुलेशन खराब। तेईस बत्तीस will be the correct answer हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए यहां पे लग जाएगा। चलो अगला सवाल देखते हैं क्या होगा। हाउ मेनी रेक्टेंगल, जरा इसको काउंट करो, रेक्टेंगल कितने होंगे इसमें यह बताना है आप सभी लोगों को। बोलो भाई, सिंपल काउंट करिए, बोलिए कितना रेक्टेंगल है। यहां पे मैं आपको बेसिक चीजें भी बता दूं। मान लो ऐसा रहता कि इसमें कितने रेक्टेंगल हैं आपको काउंट करना रहता, तो क्या करते हैं ऐसे टाइप में कि ये कितना खंड में बटा है वो लिख देते हैं। तो एक दो तीन चार, चार खंड में है, चार तीन सात दो नौ और एक दस, टोटल कितने रेक्टेंगल होंगे दस, इसमें आंसर हो जाएगा। आप कहोगे ऐसा कैसे हो, क्यों होता है सर? तो देखो होता क्या है, अगर इसको काउंट करने चलते तो देखो एक इसको मान के काउंट करते तो एक तो ये है ही, एक है, लेकिन इसी को बेस मान के फिर यहां से यहां तक दो, फिर इसी को बेस मान के तीन, फिर इसी को बेस मान के चार, तो चार हो गए यहां तक। फिर अब इसको बेस मानते तो चार और एक पांच और एक छह हो गया। फिर इसको बेस मान के चलते तो छह और एक क्या हो गया, सात हो गया, हो गया ना सात भाई, देखो तो सही। तो फिर ये दस कैसे आ रहा है, तो देखो यहां पे दस कैसे आ रहा है। इसको बेस मान के चलते तो एक दो आ गए, ठीक है, लेकिन दो ही तो आएगा, चार तीन सात दो नौ एक दस कैसे आ रहा है? रुक रुक कहीं गड़बड़ हो रहा है भाई, रुक जा भाई रुक जा, नीचे कर ले एक, ठीक है, ऐसा है एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन चार, ठीक है, तो दस तो होगा, ये तो क्लियर है, तो चार तो यहां से आ गए। अभी देखो वही गड़बड़ी हो रही है ना, देखो चार तक तो हो गए, एक दो तीन चार, चार के बाद देखो क्या होगा, पांच छ सात, फिर अब इसको बेस मान के आठ नौ, फिर इसको बेस मान के एक क्या हो गया दस, तो टोटल दस। ऐसे काउंट भी कर सकते थे आप, ठीक है। अब इसी में क्या कर देता है कभी कभी, मैं आपको और बता देता हूं, इसी में कभी कभी क्या कर देता है कि ऐसे जोड़ देगा लाइन, देखना ऐसे लाइन जोड़ देगा। अब पूछता इसमें कितना आयत है रेक्टेंगल, तब क्या कहते, फिर जोड़ते एक दो तीन चार, तो चार तीन सात दो नौ और एक कितना आता दस। इधर से एक दो तीन चार, फिर चार तीन सात दो नौ और एक कितना आता दस, तो दस और दस कितना हो गया बीस। लेकिन इसमें एक घटा देते क्योंकि ये दो बार काउंट हुआ है, तो उन्नीस यहाँ पे आपका आंसर आ जाता। मान लो इसी में एक और ऐसे लाइन जोड़ देता, समझना बात को, कहता अब कितना होगा, तो फिर इधर भी कर लेते एक दो तीन चार, तो फिर चार तीन सात दो नौ और एक कितना आ जाता दस, तो दस दस बीस और दस कितना होता तीस। लेकिन इसमें यह भी दो बार काउंट हुआ, ये भी दो जगह आ गया, तो तीस माइनस दो करते, मतलब अट्ठाईस आंसर आता है यहां। समझ रहे हो कैसे आंसर निकालना है यहां से, बस वो सीख लो, ठीक। तो अब यहां पे क्या निकालोगे आंसर, तो एक बार ऐसे कर लो एक दो, फिर वही चीज है, मैंने आपको पूरा सिखा दिया एकदम। एक दो तीन चार, तो चार तीन सात दो नौ और एक कितना आ गया दस आ गया, ठीक है दस आ गया। इधर एक दो तीन चार, तो चार तीन सात दो नौ और एक कितना आ गया दस आ गया, तो दस दस कितना आ गया बीस, ठीक है बीस आ गया। लेकिन आंसर क्या लगा दें पहले तो वो कि इधर से भी गए तो बीस, अरे ये क्या कर दिया हम लोगों ने, एक गड़बड़ी कर दी है ना। देखो यहाँ पे क्या गड़बड़ हो गया है, ध्यान से देखो क्या हुआ। एक दो तीन चार, तो इधर से तो क्लियर था, चार तीन सात दो नौ और एक क्या आ गया दस। इधर से चलोगे तो एक दो तीन ही तो होगा, तो तीन दो पांच और एक क्या आ गया सोलह, दस से क्या हो गया सोलह आ गया। लेकिन ये दो बार काउंट हुआ है तो एक घटा दो, सोलह माइनस एक मतलब यहाँ पे पंद्रह आंसर हो जाएगा। पंद्रह ऑप्शन नंबर डी में रखा हुआ था, आप निकाल के ले जाइए, इसमें आपको कोई रोकने उकने वाला यहाँ बात नहीं है कि हम रोक लेंगे आपको कि नहीं भाई पंद्रह आंसर मत लगाओ तो ये करो वो करो, कोई दिक्कत नहीं। क्लियर? तो यहां fifteen will be the correct answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगले सवाल पे चल रहे हैं, काहे नहीं बढ़ रहा है भाई? हाँ ये देखो, ये तो एकदम आसान है, इसमें कुछ करना नहीं है, टाइमर के अंदर बना दो बस प्लीज। इसमें बस एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि जितना टाइमर चल रहा है उसी के अंदर में ये जवाब आ गया तो समझो दिल बाग बाग है, उससे ज्यादा मतलब 20 सेकंड इनफ है इस सवाल के लिए। हम्म देखो कैसे, बी के बाद बी सी डी, एफ के बाद जी एच, एल के बाद एम एन, आर के बाद एस टी। अरे पगलाई तो कोई आंसर नहीं आ रहा है। बी के बाद सी डी, एफ के बाद जी एच, एल के बाद एम एन, आर के बाद एस टी। हमें लगा यहीं से निकल जाएगा यार, अब जब इससे नहीं निकल रहा तो प्लेस वैल्यू हरकत में आएगा। दो और चार, छह और आठ, एल का बारह और चौदह, आर का अठारह और टी का बीस। यही तो प्लेस वैल्यू है। B C D F G H L M N R S T. देखो यहीं पे मैंने तो सेट किया था इसी के लिए, यहाँ पे मिस्टेक हुआ है कि चारों उसी वे में चला गया है, किसी एक को गलत करना था। लेकिन अगर और निकालने चलोगे तो चौबीस अड़सठ, ये तो अगर जोड़ दो, चार दो क्या हो जाएगा छः, आठ छः क्या हो जाएगा चौदह, बारह और चौदह क्या हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस हो जाएगा, अठारह और बीस क्या हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा। तब भी आपका यहाँ पे कोई आंसर नहीं आ रहा है, चूंकि ये मिस्टेक है भाई, ठीक है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये कितनी बार कराया है, मतलब कितनी बार, मैंने बोला ना एक सवाल कम से कम बारह बार, दस बार, और एक ही लॉजिक पे सवाल सौ बार करना है हम लोगों को। देखना उसके बाद क्या हरकत में आता है, दिमाग किस तरीके से एकदम ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करेगा आपके लिए। अब यहां पे एक बार देख लेते हैं कि भाई आप लोग आंसर सबसे पहले क्या लगा देते हैं, फिर आगे बढ़ा जाएगा। यहां पे आपका आंसर क्या आने वाला है ये एक बार जल्दी से बता दो सभी लोग। देखो क्या है, स्क्वायर यहां था, ध्यान देना, स्क्वायर यहां था, यहां आया, फिर वहां गया, ऐसे ऐसे चेक करके बना सकते हो। लेकिन जो जुगाड़ है वो क्या है मैं आपको बता रहा हूं। अगर फिगर नंबर वन और फिगर नंबर फाइव अगर सेम हो, हमेशा ये ध्यान में रखना, अगर एकदम डिट्टो सेम मिल रहा हो फिगर नंबर वन और फिगर नंबर फाइव, तो जो फिगर नंबर टू होगा ना वही आपका आंसर हो जाएगा अगला। तो फिगर नंबर टू में कहां है, तो ऑप्शन नंबर सी में क्लियर फिगर नंबर टू दिख रहा है आपको। आंसर लगाइए ना, कहां ज्यादा इधर उधर घूमने जाना है भाई। अगले सवाल की तरफ बढ़ते देखते हमारा अगला सवाल क्या है। ये लो भाई, बड़ा बेहतरीन सवाल, क्या बात है। एक बार जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दो जितने भी भाई बंधु देख रहे हैं हमारे, और एक बार फटाफट सभी लोग एकदम लाइक एंड शेयर मारिए। और इस सवाल को बनाइए sixteen is to B F double is to eighteen is to what, क्या होगा बोलो भाई, क्या आंसर लगा रहे हो? Sixteen is to B E F, देख रहे हो क्या लॉजिक होगा। देखो प्रोसेस फॉलो करोगे तुरंत बनेगा, टाइमर चला देता हूं भाई, प्रोसेस फॉलो करिए, आंसर आपको तुरंत वो गोद में लाके रख के जाएगा कि ये लीजिए आंसर। लेकिन प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। क्या है, एक तरफ नंबर एक तरफ अल्फाबेट, तुरंत हरकत में आ जाएगा क्या, प्लेस वैल्यू। पहले टाइमर के अंदर देखते हैं कितने लोगों का जवाब आ रहा है। क्या बात है, जबरदस्त मेरे भाई, क्या बात है, जबरदस्त। अब बताओ यहां क्या लगाओगे, sixteen is to B E F है यहां, ध्यान देना, सिक्सटीन इज टू क्या है हमारा यहां पे बी ई एफ। तो देखो प्लेस वैल्यू लिखो, बी का प्लेस वैल्यू दो, ई का पांच और एफ का छह। देखो जैसे ही प्लेस वैल्यू लिखोगे ना आपका सारा टेंशन खत्म, सीधे खत्म। सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस, मतलब तीन पे आता है सी, दो पे आता है बी और चार पे आता है क्या डी। तो C B D will be the correct answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देख रहे हो कैसे अटेम्प्ट कर रहे हैं हम लोग सवाल को, वो देखिए। अभी देखो अभी छठ पूजा आने वाला है, ठीक। अब छठ पूजा का महात्म्य जानते हो कितना है, मतलब हम लोगों के यहाँ छठ पूजा अभी जैसे दिवाली हो गया ना, केला कोई अभी छूता नहीं क्योंकि प्रसाद चढ़ता है वो, तो अभी से ही बंद वो सब, मतलब बोलते समय रोंगटे खड़े हो जाते हैं मेरे भाई, ये चीजें होती हैं।
मतलब इतना महात्म्य है, चार दिन का चलता है। जो बच्चे नहीं जानते उनके लिए एक बार की छठ पूजा कैसे मनाया जाता है। देखो ये सबसे पहली चीज क्या है, चार दिन। पहला दिन होता है नहाए खाए। उस दिन गंगा स्नान या घर पे ही आप अच्छे से नहा धोकर, है ना, पूजा अच्छे से करके, जो भी भगवान लोगों का पूजा होता है उन लोगों का पूजा करके, और उसके बाद खाना खाती हैं व्रती, जैसे मेरी मम्मी करती हैं तो मम्मी उसके बाद खाना खाने में क्या होता है, एकदम शुद्ध रूप से, एकदम उस दिन से त्यौहार स्टार्ट है, मतलब नहाए खाए से स्टार्ट होता है, ठीक। तो उस दिन क्या होता है, चावल, दाल, कद्दू की सब्जी, ये सब होता है। तो नहाए खाए के दिन ये हुआ, नहा के अच्छे से पवित्र होके भाई लोग अन्न ग्रहण किया। उसके बाद कल होकर क्या होता है, खरना उसको कहते हैं हम लोग, खरना, ठीक है। तो खरना क्या होता है, तो खरना होता है कि जिसमें पूरे दिन उपवास पे रहती हैं, जैसे मेरी मम्मी करते हो पूरे दिन उपवास पे, शाम में पूजा करके और उनको वो गुड़ वाली खीर, छोटी छोटी रोटियां बनती है, वो उस पर खीर रख के, उस पर प्रसाद वगैरह रख के पूरा उसको हम लोगों की तरफ कहता है न्योज लगता है, न्योज चढ़ाया जाता है, ठीक। और उसके बाद न्योज जो है हम लोगों को मिलता है प्रसाद के रूप में, पूजा वूजा होने के बाद रात में तो वो होता है। उसके बाद लोग, और सामाजिक भाईचारे का कितना अच्छा ये प्रतीक है ये पूजा। इसी बहाने जिसके घर में मान लो नहीं हो रहा है, नहीं होता है कुछ हो गया है, दिक्कत है, तो उसके घर में नहीं हो रहा है, तो उनको बुला करके अपने यहाँ उस दिन प्रसाद खाना उना खिलाया जाता है, तो ये चलता है। तीसरा दिन होता है क्या, संध्या अर्घ। तीसरा दिन क्या होता है, संध्या अर्घ होता है। मतलब उस दिन भी व्रती उपवास पे रहती हैं और शाम में जो है ना दौड़ा सजाया जाता है, है ना, वो आता है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, सूप, वो लिया जाता है, उसमें केला का वो पूरा रहता है, जिसको हत्था कहते हैं हम लोग, केला है पूरा वो, उसमें सेब है, ये जितना फल है मौसमी फल, वो सारा चीज़ ले जाके ईख रहता है। कहीं कहीं तो हाथी का प्रचलन है। अब हाथी का नाम सुन के जहाँ पे नहीं होता उनको लग रहा होगा कि भाई हाथी बड़ा सा मंगाया जाता है क्या, नहीं, लोग मानते हैं कि ये भगवान, ये छठी मैया मेरा ये काम हो जाए तो हम दो दो हाथी बैठाएंगे। तो लोगों को लग रहा होगा हाथी खरीद के कहाँ से लाएंगे। हाथी वो कुम्हार होता है जो मिट्टी का हाथी बनाता है छोटा छोटा, तो वो दो हाथी लाकर उस पर ऊख का ये करके पूरा एकदम भव्य तरीके से, तो वो संध्या अर्घ होता है। अभी तो पहले लोग गंगा नदी जिनके घर के आसपास आते हैं वहाँ जाते हैं, या तालाब में, कोविड के कारण तो बहुत सारे लोग घर पे भी मनाते हैं कि घर ही के आसपास अपना थोड़ा सा तालाब बना लेते हैं, मतलब इतना गड्ढा खोद करके उसके अगल बगल केला का ये सजा उजा के अच्छे से, तो संध्या अर्घ हो गया उस दिन, है ना। और यही एक पर्व है जिसमें डूबते सूर्य को नमस्कार किया जाता है, प्रणाम किया जाता है, अर्घ चढ़ाया जाता है, पूजा किया जाता है। ये एक फेस्टिवल है पूरे दुनिया का सबसे पहला फेस्टिवल है, क्योंकि देखो उगते सूर्य को सब सलाम करते हैं, उगते सूर्य को सब जल देते हैं, लेकिन डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। ये बिहार का जो फेस्टिवल है छठ पूजा, ये पूरे वर्ल्ड में सबसे पहला, सबसे यूनिक एक फेस्टिवल है जिसमें डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाता है, है ना। तो ये हो गया उस दिन। उस दिन क्या होता है कि डूबते सूर्य को आप तालाब पे या गंगा नदी में या दरवाजे पे ही कुछ करें, कुछ लोग तो छत वगैरह पे भी अब करने लगे हैं, तो वो करके और उसके बाद ले जाया जाता है। अगर हाथी कोई माना है कि हे भगवान ऐसा हो जाए छठी मैया तो हाथी बैठाएंगे हम, तो हाथी आता है, उसमें ऊख रहता है पांच, एक उसमें कुछ और भी लगाया जाता है, उसके बाद ऊपर से ऐसे बांधा जाता है उसमें। फिर हम लोग क्या करते हैं, दिया जलाते हैं उसमें हाथी पे, फिर उस पर घड़ा ऐसे रखा जाता है, उस पर पूरा अच्छे से एकदम खूब बम पटाखा चल रहा है एकदम, गीत उत गाती हैं अगल बगल के लोग आकर के। तो वो सारा फेस्टिवल वो तो हो गया भाई संध्या का अर्घ, मतलब रात भर चलते रहता है, दस ग्यारह बजे नौ बजे रात तक ये चल रहा है। उसके बाद लोग क्या करते हैं भाई, रात हो गई तो उसके बाद लोग क्या करते हैं, सो जाते हैं, ठीक। अब सुबह का इंतजार होता है उस दिन, मतलब क्या, मतलब एक ऐसा रहता है ना जुनून, आठ नौ दस बजे तक सोए और उसके बाद मतलब अभी बोलते हुए मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, है ना। तो मतलब ये पवित्रता है उसकी, मतलब चार दिन पहले से सब कुछ। उसके बाद क्या होता है कि आ, सुबह, अब रात में आप सोए और सुबह चार बजे से अर्घ चलाने का, अर्घ होगा। अब चार बजे से लोग जा, अब उठाया जाता है, अबे उठो उठो जल्दी नहाओ, दौड़ा लेके जाना है। तो क्या, तो भाई लोग चल रहे हैं, मतलब पूरा होता है, अच्छा सब चल रहा है, डपर डपर का आवाज सुना, सब आगे उठ रहा है सब, तो लोग उठते हैं जल्दी जल्दी। फिर तो फिर वहां पे फिर सर पे जो है दौड़ा लेके हम लोग घाट तक जाते हैं। और मेरे मामा के यहाँ तो तालाब में होता है, तो वहाँ पे हम लोग एक दो साल रहे हैं तो देखे हैं। बब हम लोग यहाँ घर पे होता है, है ना। मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को वीडियो शॉर्ट्स वगैरह डाल के बताऊँ किस तरीके से होता है। आ, मैं जा रहा हूँ तो वो ऐसे हो गया। अब उसमें क्या हुआ, सुबह गए वहाँ, फिर मम्मी लोग मतलब दस बीस मिनट पहले से जा करके आराधना में, जैसे ही सूर्य की लालिमा दिखती है, जैसे ही पहली लालिमा, तो फिर उगते सूर्य को जो है अर्घ फिर दिया जाता है और वहाँ पे फेस्टिवल क्या हो जाता है, समाप्त। उसके उसको कहते हैं हम लोग सुबह का अर्घ, और उसी दिन पारण होता है। मतलब वो जो दो तीन दिन से उपवास चल रहा होता है मम्मी का, वो उस दिन ये होता है। तो उस दिन चाय होता है और उसमें मतलब इतना पुण्य माना जाता है कि संध्या अर्घ दे के जब मम्मी लोग सोई रहती हैं तो पैर दबाना ही दबाना है। मतलब इससे क्या होता है कि व्रती है, पैर दबाएंगे आशीर्वाद मिलेगा। लोग मतलब दूसरे तीसरे घर चौथे घर से लोग आके थोड़ा थोड़ा पैर दबा देते हैं कि आज आशीर्वाद ले लेना है। मतलब एक अलग तरीके, मतलब रोंगटे मेरे खड़े हो जा रहे हैं अभी मैं आपको बात कर रहा हूं तो, है ना। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं, थोड़ा ज्यादा बातचीत हो गई हम लोगों की, है ना। जल्दी से एक बार क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो ये चार दिन का होता है फेस्टिवल, है ना। तो चलते रहता है ये, मतलब ऊपर वाले का आशीर्वाद, मैया का आशीर्वाद बस बना रहे हैं हम सभी लोगों पे। और मैं यही मा, मांग मांगूंगा अभी छठी मैया से, जितने मेरे बच्चे हैं सबका सिलेक्शन हो, सारे पुण्य प्रताप जो हमारे हैं सब उन लोगों के काम में आए और एकदम जबरदस्त तरीके से सिलेक्शन हो सबका। ठीक है भाई, चलिए अब इस सवाल को तो हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है, अगले सवाल पे आते हैं, देखते हो क्या होता है। एक कूट भाषा में 3 4 5 को 60 लिखा जाता है, 6 5 1 को 30 लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में 432 का कोड क्या होगा? अब ये इतना आसान सवाल है कि टाइमर चलाया और आपका जवाब आया, इतने देर का सवाल है बस, उससे ज्यादा टाइम यहां नहीं लगाना है। बोलो भाई क्या होगा? एक बार सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिए जितने भी मित्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं, है ना।
कह रहे एक कूट भाषा में 345 को 60 लिखा जाता है, 651 को 30 लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में 432 का कोड क्या होगा? अब देखो कितना आसान है। अब 345 को 60 लिख दिया है, ध्यान देना, 345 को क्या लिख दिया है, 60। तो अरे भाई मेरे 345 को 60 क्यों लिख दिए? तो हम इसको गुना किए, 4 गुना 3 12, 12 गुना 5 तो 60 आ गया। देखना ध्यान से, 6 गुना 5 30, 30 गुना 1 तो 30 आ गया। सबको आपस में गुना कर दे रहा है। 4 गुना 3 12, 12 गुना 2 तो 24 आ जाएगा। ऑप्शन नंबर 1 में लिखा हुआ था, आगे निकल जाएंगे, दिक्कत समस्या परेशानी है ही नहीं। अगला सवाल आ गया, अब इसको बनाओ जरा सा, टाइमर चला देंगे भाई, थोड़ा देख लो, एज दे रहे हैं तुम लोगों को कि टाइमर चलाते चलाते थोड़ा सा सोच लो क्या होगा, तब टाइमर के अब लो चल गया। अब बताओ यहां पे क्या आंसर लगेगा, 26 is to four double is to sixteen is to what double is to forty nine is to five, क्या आंसर इसका लगा रहे हो ये एक बार बता दो आप सभी लोग भाई, फिर मजा आ जाए। बोलो भाई क्या आंसर लगेगा, जल्दी से एक बार फटाफट आप सब लोग बताएं। 26 is to four double is to sixteen is to what double is to forty nine is to five, क्या जाएगा इसका आंसर, ये एक बार आप सभी लोग बता दीजिए फटाफट। देख लो भाई ध्यान से, 26 4 से संबंधित है, कैसे भाई, क्या हो रहा है भाई? देखो ये स्क्वायर स्क्वायर, लेकिन ये काम गड़बड़ा दिया, स्क्वायर नहीं है। तो 26 से 4 कैसे हो रहा है, 6 में से 2 गया 4, 9 और 4 का डिफरेंस 5, 6 और 1 का डिफरेंस 5। ऑप्शन नंबर 5 जिसमें रहे लगा दीजिए भाई, ऑप्शन नंबर जिसमें भी 5 रहे, सी या ए सी, अच्छा ये इधर अभी सी लगाइए, यहाँ पे सी आंसर हो जाएगा। देखो कैसे बन रहा है सवाल, वो क्लियर होते रहना चाहिए आपका। ये देखो क्या आ गया, ये डाइस का सवाल है, कह रहा है नीचे पासे की दो स्थितियां दर्शाई गई हैं, वह फलक जिस पर बी लिखा है उसके विपरीत कौन सा फलक होगा, हैं? देखो यहां पे क्या है, एफ बी डी है, ध्यान देना। अरे यार ये तो ऐसे ही बन जाएगा, ये तो ऐसे ही, किसके अपोजिट पूछा है, बी के अपोजिट ना, तो यहां तो बी कॉमन ही है, जहां कॉमन नहीं है वो निकाल लो ना। एफ और डी कहीं आपको दिख रहा है एक साथ, कहीं नहीं दिख रहा है, तो बस निकालिए, ठीक है। किसी दो को देखो, यहां से निकालोगे नहीं निकला क्योंकि दो कॉमन है, बी डी बी डी देखना, तो यहाँ एफ का अपोजिट सी होगा, ये तो निकलेगा, लेकिन हमें यहाँ किसका पूछा है भाई, बी के अपोजिट पूछा है, तो हमें तो बी का निकालना है ना। तो अगर आप 1 और 3 को देखें तो C D E, C D E बिल्कुल निकल जाएगा इससे, इन दोनों से निकाल दो, 1 और 3 से क्या निकलेगा भाई, दोनों में कॉमन कौन था वो पकड़ लो, तो दोनों में एफ बी डी था, डी कॉमन है, तो डी कॉमन जो रहता है उसको ऊपर नीचे ऐसे दो बार लिखो, इसमें एक बार चलो डी के बाद बी, बी के बाद एफ, तो लिख दो बी और एफ। इसमें एक बार चलो तो डी के बाद ई, ई के बाद सी, तो डी के बाद ई, ई के बाद सी, ऐसे लिख दो, ठीक। बी का अपोजिट ई, एफ का अपोजिट सी, तो बी का पूछा था, आप आंसर लगा दो कि बी का अपोजिट क्या होगा, E will be the correct answer. बोलो भाई पक्की बात है, यहां पे कोई दिक्कत परेशानी तकलीफ तो नहीं किसी को। अगला सवाल बोलो भाई, ये तो कितनी बार कराया है, ये देखो ये क्लियर है, ए बी सी, तो अगला क्या होगा, डी है ही नहीं ऑप्शन में, मतलब पूरा साफ कर देता है दिमाग के। अब ये है ही नहीं, अब सोचो ये मतलब ये लॉजिक ही गायब है अभी ये, अब मार्केट से ये लॉजिक गायब, अब बताओ क्या करेगा, कुछ नहीं करेगा भाई। जब ये नहीं लगेगा तो क्या, देखो हिट करने पे, ऐसा नहीं कि ये सवाल आपसे हमेशा बन जाएगा, लेकिन आपको प्रोसेस फॉलो करना है, हमेशा याद रखिएगा। तो अगर ए बी सी डी से तो स्टार्ट ही नहीं तो क्या करेंगे भाई, पहले तो टाइमर चला देते हैं, तुम लोग पहले टाइम के अंदर बना लो तो फिर बहुत बढ़िया, नहीं बनाओ तब फिर हम बताते हैं आपको कैसे बनेगा। लाइक एंड शेयर नहीं हो रहा है भाई, जल्दी से एक बार लाइक एंड शेयर कर दीजिए, जितने भी भाई बंधु हमारे साथ देख रहे हैं, फटाफट एक बार लाइक एंड शेयर बनता है आप सभी लोगों का। बोलो भाई क्या लगाओगे आंसर, किस तरीके से लगाओगे, अब तो वो वाली बात आ गई। ए फिर कॉमा फिर बी एफ कॉमा फिर सी एक्स कॉमा, तो आगे क्या लगा रहे हैं, तो देखो ए का प्लेस वैल्यू एक, बी का दो, एफ का छह, सी का तीन, एक्स का चौबीस, यही है ना भाई, कुछ लॉजिक नहीं लगा। जोड़ के देखो तो ये तो सिंगल है तो एक का एक, ये दोनों को जोड़ोगे तो आठ, इन दोनों को जोड़ोगे तो चौबीस और तीन सत्ताईस, अब बन गया एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, तो चार का क्यूब चौंसठ, किसको जोड़ के चौंसठ आ जाएगा, तो छब्बीस दूनी बावन एक तिरपन, छब्बीस और पच्चीस इक्यावन और दो तिरपन, तेरह और छब्बीस उनचालीस और पच्चीस, तो नौ पांच चौदह, हाँ बन जाएगा। Option number C will be the correct answer. बोलो भाई, option number C will be the correct answer. यहां तो किसी को कोई दिक्कत तकलीफ परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल, और ये एक थोड़ा यूनिक टाइप का सवाल है, नायाब सवाल है, थोड़ा एक नया चीज आपको सिखा के यहां पे मैं जाऊंगा, आप ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। एक नया चीज मैं आपको यहां सिखाने वाला हूं। ये पहले आप लोग आंसर दो, इसका टाइमर चला दिया है हमने, एक बार जल्दी से फटाफट आप लोग एक बार यहां पे आंसर दे दो, जल्दी से देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले और सही आता है। बोलो भाई क्या लगा रहे हो यहां पे आंसर, nine one five three two six, फिर है सिक्स सिक्स टू फोर फाइव और इंट्रोगेटिव मार्क, क्या होगा जल्दी से बता दो इसका आंसर एकदम फटाफट, रुकना मना है। बोलो भाई क्या होगा यहां पे, नौ एक पांच तीन दो छह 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 दो चार पांच और इंट्रोगेटिव मार्क, क्या होगा एक बार जल्दी से देखा जाए भाई, क्या आंसर लगा सकते हैं आप लोग। देखो यहां पे होता क्या है, जब इस टाइप से सवाल होता है ना तो हम लोग या तो ऐसे चेक करते हैं या ऐसे करते हैं, ठीक। अब ऐसे में हम लोग क्या करते हैं कि इसी में कुछ बच्चे होंगे जोड़ घटाव गुना भाग करके और डिवाइड करके कुछ सोच रहे होंगे, कुछ लॉजिक लग जाए। एक लॉजिक ऐसा भी आता है, ध्यान रखिएगा इसको हमेशा, कि सबको अगर जोड़ोगे नौ एक दस पांच पंद्रह तीन अट्ठारह दो बीस छह छब्बीस आ रहा है, सब किए होंगे।
इसको जोड़ोगे तो छह छह बारह दो चौदह चार अट्ठारह और पांच, तो अट्ठारह और पांच तेईस आ रहा है। तो और कितना रख देंगे तो दोनों इधर भी छब्बीस आया था तेईस, यहाँ तीन रख दो तो छब्बीस, मतलब इसको भी ऐड करने पे छब्बीस आ रहा है, इसको भी ऐड करने पे छब्बीस आ रहा है, बस आंसर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है थ्री, मतलब three will be the correct answer लगा सकते हैं। समझ रहे हो बात को कैसे कर रहे हैं हम लोग, आंसर लगा रहे हैं। अगला सवाल, अलग कौन है, उस अंक का चयन कीजिए जो अन्य से भिन्न है, मतलब अलग है। ऑड वन आउट आपको निकालना है, जल्दी से बताओ क्या होगा। Two two six, eight two zero, four one four और फोर टू फोर, अलग कौन है ये देखना है। तो मैं आपको बार बार समझाता हूं यहां पे कि जब भी इस टाइप का सवाल है, जैसे टू टू सिक्स है यहां पे, ठीक है, तो देखो इस जब भी तीन तीन चार चार नंबर का आ जाए ऑड वन आउट, तो मैं आपको बार बार कहता हूं एक बार सबको जोड़ के देख लेना, चारों को सेम तो नहीं है, फिर देखना सबको गुना करके आपस में देख लेना, सबका सेम तो नहीं आ रहा है चारों का, या किसी दो को ऐड करके तीसरा, या किसी दो को गुना करके पहले वाला, या लास्ट और पहले वाले को जोड़ के बीच वाला, इस टाइप से लॉजिक चलाना है। देखो यहां पे देखोगे तो दो दो चार और छह, चार और छह क्या हो गया, सबको जोड़े तो दस, आठ दो दस, चार चार आठ और एक नौ, चार दो छह और चार दस, देख लो सबको जोड़ने पे दस आ रहा है, लेकिन इसको जोड़ने पे नाइन आ रहा है, मतलब ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉजिक है ये, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, जितने भी भाई बंधु हमारे साथ जुड़े हैं, इस चीज को एकदम रिमाइंड करके रखिएगा कि भाई जबरदस्त लॉजिक है ये। अब ये देखो भारत रुपया जर्मनी, तो ये देखो दो जगह यूरो दे दिया है, है ना। जर्मनी की करेंसी क्या है, कोई भी एक लगाओ भाई, डॉलर पाउंड यूरो क्या होगा, ये आप खुद से बताओ इसका आंसर। दस सेकेंड, ये तो जीएस का है, है ना, तो एक बार ये आप पे मैं छोड़ता हूं कि क्या आंसर होगा, क्योंकि मुझे भी याद नहीं भाई जर्मनी का करेंसी क्या है। अगला सवाल, और ये कोई भी बना सकता है, ये देखो बारह डॉलर तेईस बराबर पैंतीस, इकतालीस डॉलर तैतालीस बराबर संतावन, तो छत्तीस डॉलर बासठ इज इक्वल टू वाट। इसका क्या लगाओगे जल्दी बताओ। ट्वेल्व डॉलर ट्वेंटी थ्री है, ध्यान देना, ट्वेल्व डॉलर ट्वेंटी थ्री, बोलो भाई इसका आंसर क्या लगाओगे। ट्वेल्व डॉलर ट्वेंटी थ्री है, देखो कैसे लगेगा, ट्वेल्व डॉलर ट्वेंटी थ्री, सबको आपस में जोड़ो, देखो यही करेंगे, सबको जोड़ेंगे फिर इन दोनों घटाएंगे गुना करेंगे, किसी भी जोड़े दो एक तीन, तीन दो पांच पैंतीस, चार एक पांच, चार तीन सात, जोड़ने पे ही आ गया, जोड़ने पे ही आंसर लगा देंगे। छह तीन नौ, छह दो आठ, ninety eight will be the correct answer. कोई रोक पाएगा? समझ रहे हो बात को कैसे आंसर यहां पे लग रहा है? यही चीज आपको सीखनी है। अगला सवाल, कितने ट्रायंगल हैं? कह रहे अरे वो अरे कितनी बार कराया मैंने भाई, मतलब ये सब नहीं बना रहे हो ना तो समझ लो कि मतलब मिस्टेक बहुत बड़ी हो रही है आपकी, बहुत बच्चों से आप पीछे चले जा रहे हैं।
इसमें कितना ट्रायंगल बनेगा सिखा चुका हूं, जितने खंड में बटा, जो जब भी कभी ये ऐसे ऐसे कट कुट रहे तो इसमें कितने ट्रायंगल आपसे पूछे तो कितने खंड में बटा लिख लो, एक दो तीन चार पांच छह। इसमें सबसे बड़ा कौन था, छह सबसे बड़ा, उसका दो गुना कर दीजिए उतना ट्रायंगल बनेगा इसमें, मतलब इसमें बारह ट्रायंगल बनेगा क्योंकि छह सबसे बड़ा था उसका दो गुना। यहां करोगे एक दो तीन चार, इसमें सबसे बड़ा कौन था, चार, मतलब इससे कितना निकल के आएगा, आठ ट्रायंगल, चार का दो गुना कर देंगे। लेकिन इसने क्या किया, इसी में एक और ऐसे जोड़ दिया तो फिर एक दो तीन चार, तो इससे भी कितना निकलेगा, चार दूनी आठ, बाहर आठ और निकल गया। लेकिन जब ये दोनों मिलता है ना तो एक ट्रायंगल, देखो ये तो सीधी लाइन है याद रखना, देखो एक ये बनाएगा, जब दोनों मिला है तो एक ये बनाएगा और एक ये बनाएगा, ठीक है। तो आठ आठ सोलह प्लस दो तो अट्ठारह हो गए अभी तक। लेकिन इसने नीचे और ऐसे जोड़ना शुरू कर दिया, क्या उसने कहा हम नीचे एक और लाइन खींच दे रहे हैं। हम बोले ठीक है बेटा खींचो, क्या दिक्कत है हमें। तो उसने कहा कि कोई दिक्कत तो आपको नहीं होनी चाहिए, लेकिन देखिए मैं क्या कर रहा हूँ। हम बोले कर ले बेटा, तुम्हारा जो शौक है वो सब कर ले। इसने कहा हमने ऐसे कर दिया। फिर इसने कहा कि सर हम ऐसे भी कर देंगे, आप कुछ कर लीजिएगा। हम बोले कुछ नहीं करेंगे, देखो तो क्या करेंगे। यहां तक आठ आठ सोलह दो अट्ठारह निकल चुका था, तो अट्ठारह के बाद एक ये उन्नीस हो गया, बीस हो गया, इक्कीस हो गया, बाईस हो गया, तेईस हो गया, चौबीस हो गया। यहां तक क्लियर है, चौबीस हो गया, ठीक। चौबीस के बाद इक्कीस और बाईस मिलके एक बना देगा, तो चौबीस और एक ये हमारा क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। और भी कोई बनेगा क्या, तो एक बार ऐसे देखें तो यहां से तो ये बना नहीं पाएगा, ये तो काउंट ऊपर ऊपर इन दोनों को मिला के, तो पच्चीस के बाद और कोई बना नहीं पाएगा। आंसर लगा दीजिए ऑप्शन नंबर ए ट्वेंटी फाइव। देख रहे हो कैसे बनाया जा रहा है सवाल को, ये आपको अप्रोच सीख जाना है। ये जिस दिन सीखे बस, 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 फिर उसके बाद बल्ले बल्ले है भाई, है ना। ये बताओ, ये तो कितनी बार कराया, अड़तालीस बराबर अस्सी, फोर्टी एट बराबर एट्टी। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग रहता है सवाल। Twenty three is equal to तेरह, आपको निकालना है पंद्रह इज इक्वल टू वाट, क्या होगा जल्दी से एक बार बता दीजिए। Forty eight is equal to eighty, twenty three is equal to तेरह, पंद्रह इज इक्वल टू वाट, क्या होगा जल्दी से एक बार फटाफट देखते हैं आप लोगों का जवाब क्या आ जाता है। बताइए भाई क्या आंसर लगेगा यहां पे आपका। Forty eight is equal to eighty है, ध्यान रखिएगा। तो देखो ये क्या करोगे, आठ चार बारह, अस्सी कैसे लाना है, यही तो करोगे, आठ चौका बत्तीस, अस्सी नहीं आ रहा है। स्क्वायर क्यूब करोगे, चार का स्क्वायर सोलह, आठ का स्क्वायर चौसठ, चौसठ सौ सत्तर दस, यहाँ बन गया, बन गया। इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर और जोड़ दिया है, तो यहाँ लग रहा है दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, नौ चार तेरह, बिल्कुल एक का स्क्वायर एक, पांच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस और एक क्या हो जाएगा छब्बीस will be the correct answer. Option number C लगा दीजिए, छब्बीस will be the correct answer. सवाल को ऐसे डील करना है आप सभी लोगों को, वो सीखना है, ठीक है। चलिए आगे देखते क्या है। तो भाई आज के लिए इतना ही था। फसाई का कोई भी बैच आप ले रहे हैं, आप जाइए वाई थ्री वन फाइव ये कूपन कोड लगाइएगा, आपको जबरदस्त डिस्काउंट मिलने वाला है। अभी तक अगर आपने फॉर्म भी नहीं भरा है तो भर लो, बारह तक डेट है। सिंपल ग्रेजुएट भी बच्चा फॉर्म भर सकता है और इंटर पास बच्चे के लिए भी एक पोस्ट है।
तो उसको भी फिल करें। और सिर्फ एक एग्जाम में आपका सिलेक्शन है, 12 तक फॉर्म भरने का डेट, छठी मैया के कृपा सिलेक्शन भी होगा। यहाँ बच्चे बहुत कम फॉर्म भर रहे हैं, सीट भी कम है इसीलिए कम भर रहे हैं, तो सब यही सोच के नहीं भर रहे कि सीट कम है। तो फॉर्म भरिए, वाई तीन सौ पंद्रह कूपन कोड लगा के कोई जो भी फॉर्म भर रहे हैं वो, जैसे आप पर्सनल असिस्टेंट असिस्टेंट की बात करोगे तो सीबीटी वन एक exam final selection, graduation pass, समझ रहे हो ना। तो ये चीजें, कुछ पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन नहीं मांगा है, आपको अलग पीजी वगैरह भी मांग दिया वो भी है। कुछ पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन के साथ साथ एग्रीकल्चर में होना चाहिए, लेकिन एक पोस्ट ऐसा है जिसमें सिंपल ग्रेजुएट बच्चा फॉर्म भर सकता है और एक पोस्ट ऐसा है जिसमें इंटर पास भर सकता है, तो वो आप जरूर ज्वाइन करिए आप सभी लोग। और इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज भी है हमारे पास, और टेस्ट सीरीज के साथ साथ हमारे पास क्या है मेरे दोस्त, ध्यान रखिएगा, टेस्ट सीरीज के साथ साथ हमारे साथ ई बुक्स है, तो ई बुक्स को भी आप परचेज करके ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पे, ठीक। क्या करना है, अड्डा 24/7 के ऐप पे आपको जाना है और बस एक बार जुड़ जाना है एकदम ताबड़तोड़ अंदाज में, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आज के लिए इतना ही। हमेशा याद रखना, कोई भी प्रोडक्ट अगर आप अड्डा 24/7 से ले रहे हैं, डिस्काउंट के लिए आपको वाई थ्री वन फाइव लगाएंगे तो जबरदस्त डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, ठीक। तो भाई सभी लोग एंजॉय करिए, इसी तरीके से पढ़ते रहिए, फिर मिलेंगे हम सभी लोग अगले क्लास में। आज के लिए इतना ही, thank you so much. Channel को सब्सक्राइब जरूर करिए और अगली क्लास जरूर ज्वाइन करिएगा। तो थैंक यू सो मच, जय हिंद दोस्त।